तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और ये जो वीडियो है ना, ये पूरी केमिस्ट्री का निचोड़ Most V.V.I objective से भरा क्वेश्चन है। आपको बता दें कि पूरे प्रश्नों की संख्या 60 है। कितने? 60 प्रश्न है, जिसमें से आपको 50 सही करके दिखा देना है। अगर आप 50 सही कर देते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपने सच में 50 सही किया है, पूरे ईमानदारी के साथ। अगर आप 50 सही कर देते हैं ना, तो मैं समझूंगा कि आपकी तैयारी वाकई द बेस्ट तैयारी है और आप एनुअल एग्जाम में बढ़िया मार्क्स लाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो यहाँ से स्टार्ट होता है आपका फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रासायनिक अभिक्रियाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ दो कथन दिया हुआ है, दोनों कथन को बहुत ही ध्यान से पढ़ना है, फिर दिए गए विकल्प में सही आंसर का सिलेक्शन करना है। तो चलिए हम लोग पढ़ते हैं। फर्स्ट कथन कह रहा है कि रासायनिक अभिक्रिया के समय किसी एक तत्व का परमाणु दूसरे तत्व के परमाणु में नहीं बदलता है। और सेकंड जो कथन है वो कह रहा है कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में परमाणुओं के आपसी आबंध के टूटने और जुड़ने से नए पदार्थ का निर्माण होता है। तो बताइए दिए गए विकल्प में कौन सा विकल्प सही होगा? तो option C is the right answer, यानी विकल्प नंबर सी सही होगा, क और ख दोनों, यानी दोनों कथन सही है। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि किसी पदार्थ का उपचयन होता है यदि उसमें, तो देखिए किसी भी पदार्थ का उपचयन तब होता है जब ऑक्सीजन की वृद्धि होती है, लेकिन जब किसी पदार्थ से ऑक्सीजन का ह्रास होता है तो अपचयन होता है, इसलिए यहाँ पर option A is the right answer. अब देखते हैं प्रश्न संख्या तीन, ठीक है, ऑक्सीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि इसके कारण चांदी के ऊपर काली परत व तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ जाती है। और सेकंड जो कथन है वो कह रहा है कि इसके प्रभाव से बचाने के लिए चिप्स की थैली में से ऑक्सीजन हटाकर उसमें नाइट्रोजन गैस भरी जाती है। तो बताइए दिए गए ऑप्शन में कौन सा सही है? तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, यानी दोनों कथन सही कह रहा है, ठीक है। अब यहाँ जो चौथा प्रश्न है वो है चूने के संदर्भ में। चूने के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को चूना या बुझा हुआ चूना भी कहते हैं। और जो सेकंड कथन है वो कह रहा है कि बुझे हुए चूने के विलयन से दीवारों की सफेदी करने पर दो तीन दिन बाद दीवारों पर कैल्शियम कार्बोनेट का निर्माण होता है। तो बताइए दिए गए ऑप्शन में कौन सा सही है? तो यहाँ option number C is the right answer. अब चलिए देखते हैं आगे। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? कह रहा है कि श्वसन निम्नलिखित में से किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो ये एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, इसलिए option C is the right answer. अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या छः है कि संतुलित रासायनिक समीकरण का एक उदाहरण है। तो बताइए संतुलित रासायनिक समीकरण हम उस समीकरण को कहते हैं जिसमें जिसमें अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों और प्रतिफलों दोनों और परमाणु की संख्या समान होती है, इसलिए option D is the right answer.
अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न कह रहा है कि वियोजन या अपघटन अभिक्रिया का एक उदाहरण है। तो यहाँ दिया है हाइड्रोजन को ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन ऑक्साइड बना रहा है, प्लस कार्बन और ऑक्सीजन मिलकर कार्बन डाइऑक्साइड बना रहा है। इस तरीके से ये सारे विकल्प को देखने के बाद option D is the right answer, क्योंकि जब एक यौगिक टूट करके दो या दो से अधिक भागों में विभक्त हो जाता है तो हम कहते हैं कि यहाँ पर वियोजन की अभिक्रिया अर्थात अपघटन की अभिक्रिया हुई है। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या आठ, निम्नलिखित में से कौन द्विविस्थापन अर्थात डबल डिस्प्लेसमेंट का एक एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर option C is the right answer. अब देखते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या नौ, लिटमस विलयन जब ना तो अम्लीय होता है और ना तो क्षारकीय तब वह किस रंग का होता है। तो यहाँ option A is the right answer, बैंगनी रंग का होता है। ठीक है, अब यहाँ अगला प्रश्न है और अगला प्रश्न है कि अम्ल तथा क्षार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यानी कि यहाँ पर भी कथन दिया हुआ है और इस कथन को पढ़ना है, फिर दिए गए विकल्प में सही आंसर का सिलेक्शन करना है। पहला कथन कह रहा है कि अम्ल का स्वाद कड़वा होता है जबकि क्षारक का स्वाद खट्टा, ये बिल्कुल गलत बात कह रहा है। दूसरा कथन कह रहा है कि अम्ल नीले लिटमस को लाल जबकि क्षार लाल लिटमस को नीला कर देता है, ये बात बिल्कुल सही बोला है। लेकिन ग में क्या बोल रहा है, ग में बोल रहा है कि अम्ल और क्षार दोनों विद्युत के सुचालक, ये भी बात गलत बोला है। अब यहाँ पर विकल्प को चुनिए कौन सा विकल्प सही है, तो केवल B is the right answer. चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न संख्या ग्यारह। प्रश्न संख्या ग्यारह है कि एसिटिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है, तो एसिटिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है सिरका, यानी B is the right answer. फिर बात करते हैं प्रश्न संख्या बारह का, सिट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है, तो सिट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है संतरा, ठीक है ना, सिट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है संतरा, D is the right answer. अब बात करते हैं प्रश्न संख्या तेरह, ऑक्जेलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत क्या है, तो ऑक्जेलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है टमाटर, A is the right option. अब बात करेंगे हम अगला प्रश्न चौदह, टार्ट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत क्या है, तो चौदह नंबर का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इमली। ठीक है, अब देखते हैं आगे अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है पंद्रह, लैक्टिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है, वो है ऑप्शन नंबर ए, खट्टा दूध। ठीक है, अब प्रश्न संख्या सोलह को देखेंगे, सिट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है, तो सिट्रिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है ऑप्शन नंबर बी, यानी नींबू। ठीक है, अब हम आगे देखेंगे अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सत्रह, मैथेनोइक अम्ल जिसको हम लोग कहते हैं फॉर्मिक एसिड का प्राकृतिक स्रोत है, तो वो है चींटी का डंक, option C is the right answer. अब अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अठारह, अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से कौन सी औषधि का उपयोग किया जाता है, तो option C is the right answer, antacid का प्रयोग किया जाता है।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 19, निम्नलिखित में से सबसे प्रबल यानी सबसे मजबूत लवण है वो है NaCl, sodium chloride, option A is the right answer. अब अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या 20, निम्नलिखित में से किस विलयन का उपयोग दीवारों की सफेदी करने के लिए किया जाता है? तो option B is the right answer, CaOH2। ठीक है, अब देखते हैं प्रश्न संख्या 21, सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु, तो option D is the right answer. सबसे अभी सबसे ज़्यादा सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु पोटेशियम को कहते हैं और सबसे कम अभिक्रियाशील धातु गोल्ड को कहते हैं। तो यहाँ पर अगला प्रश्न भी है, प्रश्न संख्या 22, सबसे कम अभिक्रियाशील धातु कौन है? तो option A is the right answer, gold है। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या है, प्रश्न संख्या 23, लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाने के लिए निम्न में से कौन सी विधि प्रयुक्त होती है? तो option C is the right answer, zinc की परत चढ़ाकर। ठीक है, प्रश्न संख्या 24 है, खाद्य पदार्थ के डिब्बे डिब्बों पर जिंक की बजाय टीन का लेप होता है क्योंकि, option C is the right answer. तो 24 का सी ऑप्शन सही होगा, टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील होता है। अब प्रश्न संख्या 25 देखेंगे, निम्न में से कौन सा पदार्थ ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता? तो option B is the right answer, gold है जो ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है। ठीक है ना, ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करता है। प्रश्न संख्या 26, शुद्ध सोना को व्यक्त किया जाता है 24 कैरेट से, यानी option B is the right answer. अब देखिए यहाँ पर प्रश्न संख्या 27 क्या कह रहा है, किसी धातु के परमाणु के बाहरी कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, तो धातु की पहचान करने के लिए अगर बाहरी कोश में एक या दो या तीन इलेक्ट्रॉन बचे तो हम कहते हैं कि वो धातु है। लेकिन अगर हमें अधातु की पहचान करनी है तो उसके बाहरी कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या 4 5 6 7 8 तक बचती है। ठीक है, अब बात करते हैं, इसलिए यहाँ पर option D is the right answer. अब यहाँ पर देखते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 28, निम्न निम्नलिखित में से कौन सी अधातु सामान्य वातावरण वातावरण में द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो option B is the right answer, bromine. अब अगला जो प्रश्न है वो है प्रश्न संख्या 29, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की उपस्थिति होती है, तो यहाँ 29 नंबर का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, 0.03%। अब चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 30 है, कार्बोक्सिलिक एसिड समूह कौन है? ठीक है ना, तो दिया गया ऑप्शन है, इस ऑप्शन में सही ऑप्शन होगा आपका, जैसे कि सी एच ओ है, सी ओ ओ एच है, सी ओ है, एन एच टू है। ठीक है ना, तो क्वेश्चन नंबर 30 का सही विकल्प होगा option number B, C O O H. ठीक है ना, अब चलिए देखते हैं यहाँ पर प्रश्न संख्या इकतीस, C N H two N plus two किसका सामान्य सूत्र है? तो प्रश्न संख्या इकतीस का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, एल्केन का। ठीक है, अब यहाँ देखेंगे प्रश्न संख्या बत्तीस, थर्टी टू, नीला थोथा या तूतिया का रासायनिक सूत्र है, तो बत्तीस का सही उत्तर होगा option number B, C U S O four into five S two. ठीक है ना। अब देखते हैं प्रश्न संख्या तैंतीस, सिट्रिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो थर्टी थ्री का सही आंसर होगा option B, C six H eight O seven. ठीक है, अब बात करते हैं प्रश्न संख्या चौंतीस, मैलिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो option A is the right answer. फिर बात करते हैं अगला थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का, तो टार्ट्रिक अम्ल का रासायनिक सूत्र है, तो थर्टी फाइव का सही उत्तर होगा option C, C four H six O six. ठीक है ना। अब बात करते हैं प्रश्न संख्या थर्टी सिक्स, एसिटिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो थर्टी सिक्स का सही उत्तर हो जाएगा option A, C H three C double O H. ठीक है, अब बात करते हैं थर्टी सेवन की, लैक्टिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो थर्टी सेवन का सही उत्तर होगा option B is the right answer. अब देखते हैं अगला प्रश्न थर्टी एट, ऑक्जेलिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो थर्टी एट का सही उत्तर होगा option A is the right answer. अब देखते हैं थर्टी नाइन, तो प्रश्न संख्या थर्टी नाइन में पूछ रहा है कि फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो थर्टी नाइन का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी, यानी थर्टी नाइन का सही उत्तर होगा थर्टी बी, सॉरी थर्टी नाइन का फॉर्मिक अम्ल का रासायनिक सूत्र होगा C H two O two, यानी मेथेनोइक अम्ल भी कहते हैं या फॉर्मिक अम्ल भी कहते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चालीस, कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है, तो वो है option B is the right, N A O H. ठीक है, अब देखते हैं अगला प्रश्न है फोर्टी वन, खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र है N A H C O three. ठीक है, अब बात करते हैं धोवन सोडा यानी धोने वाला सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर जो फोर्टी टू है वो है धोवन सोडा का रासायनिक सूत्र, तो फोर्टी टू का रस-, अ, सही आंसर होगा option C, N A two C O three into ten H two O. ठीक है ना। अब एक मिनट मैं इसको इधर कर लूँ, हाँ अब चलिए, अब जो फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या है? तो फोर्टी थ्री का सही उत्तर होगा option D, C A O C L two. ठीक है, अब देखिए यहाँ पर है forty four number question, plaster of Paris का रासायनिक सूत्र क्या है? तो फोर्टी फोर का सही उत्तर होगा option number C, C A S O four into half S two. ठीक है, अब बात करते हैं अगला प्रश्न फोर्टी फाइव, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? तो option B is the right answer, C S O four into two H two O.
अब यहाँ अगला, अब यहाँ जो अगला प्रश्न है वो है अगला प्रश्न 46। इसको देखिए, इसमें देखिए कि कार्बन की संख्या कितनी है। अगर कार्बन की संख्या 1 2 3 4 5 6 7, अगर 7 कार्बन की संख्या है तो 46 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि जहाँ 7 कार्बन की संख्या होती है उसको पढ़ते हैं हेप्ट, और 7 कार्बन की संख्या के साथ हम हेप्टेन प्रोनाउंस करते हैं, अर्थात आईयूपीएसी नाम इसका हेप्टेन हो जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं इसको प्रश्न संख्या 47 को। इसमें देख लीजिए कितने कार्बन हैं, तो 1 2 3 4 5 6, अगर 6 कार्बन है तो आप उंगली पर गिन लीजिए, meth eth prop but pent hex, 6 carbon को हम लोग हेक्स पढ़ते हैं। अब यहाँ देखिए अगर हेक्सेन कहीं ऑप्शन अगर है तो फिर वो सही उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पर हेक्सेन दिया हुआ है तो यहाँ पर हो जाएगा 47 नंबर क्वेश्चन का option C is the right answer. अब बात हम करते हैं अगला प्रश्न को, ठीक है ना, 48, मीथेन में कितने सहसंयोजक बंध होते हैं? तो option B is the right, क्योंकि मीथेन कार्बन के 4 बंध सहसंयोजक बंधन, बंधन होते हैं। ठीक है, अब जो अगला प्रश्न है वो 49, ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या होती है, तो option C is the right answer, यानी कि 49 का सही ऑप्शन होगा ऑप्शन सी। ठीक है ना, 3 परमाणुओं की संख्या होती है। अब अगला प्रश्न हम देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 50, त्रिक का नियम निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो 50 का सही ऑप्शन होगा बी, डोबराइनर। ठीक है ना, डोबराइनर के द्वारा, option B is the right answer. अब देखते हैं 51 नंबर प्रश्न, अष्टक का नियम निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो अष्टक का नियम न्यूलैंड्स के द्वारा किया गया। देखिए त्रिक का नियम डोबराइनर और अष्टक का नियम न्यूलैंड्स के द्वारा किया गया। ठीक है ना। अब अगला जो प्रश्न है वो है प्रश्न संख्या बावन, फिफ्टी टू, मेंडलीफ के आवर्ती नियमानुसार तत्वों के गुणधर्म इनमें से किसका आवर्ती फलन होता है? तो 52 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, परमाणु द्रव्यमान का। अब जो अगला प्रश्न है वो है 53, तिरपन, निम्नलिखित में से सबसे अधिक अभिक्रियाशील हैलोजन कौन है? तो 53 का सही ऑप्शन हो जाएगा fluorine, option A is the right answer. अब देखिए अगला जो प्रश्न है वो है 54, मेंडलीफ का जन्म कब हुआ था? देखिए ये भी प्रश्न आ सकता है। तो 54 का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, 8 फरवरी 1834 को हुआ था। ठीक है ना। अब देखिए अगला जो प्रश्न है वो है 55, निम्नलिखित में कौन विजातीय यौगिक है? ठीक है ना, तो 55 का सही उत्तर हो जाएगा option D, plaster of Paris. ठीक है ना। अब यहाँ पर है 56 नंबर क्वेश्चन, बिजली का सुचालक है यानी सबसे अच्छा चालक है वो है 56 का ऑप्शन नंबर डी, ग्रेफाइट। फिर अगला जो प्रश्न देखते हैं वो है 57, सत्तावन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में किस हाइड्रोकार्बन में कार्बन कार्बन परमाणु के बीच तीन आबंध होते हैं? तो सत्तावन का सही आंसर होगा option D C three H eight. अब अगला जो प्रश्न है वो है 58, अम्लराज में एच सी एल और एच एन ओ थ्री का अनुपात होता है, वो है 58 का सही option A is the right answer. ठीक है, फिर अगला जो प्रश्न है वो है 59, निम्नलिखित में कौन सी गैस धातुओं के वेल्डिंग में प्रयुक्त होती है? तो 59 का सही आंसर हो जाएगा option C is the right answer, ethyne का। ठीक है ना। फिर बात करते हैं अगला और सबसे अंतिम प्रश्न, वो है 60 नंबर प्रश्न, मेंडलीव की आवर्त सारणी में आवर्त की संख्या कितनी होती है? तो option A is the right answer.
तो देखा ना आपने, बहुत ही जबरदस्त और Most V.V.I ऑब्जेक्टिव से भरा वीडियो था, जो कि उसमें से आपको सही करके हमें कमेंट बॉक्स में बताना था कि 60 में से आपने कितना सही किया। अगर आप जितना भी सही किए पूरी ईमानदारी से आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि 60 प्रश्नों में आपने कितना सही किया। अगर 50 सही किया तो मैं फिर से कहूंगा कि आपकी तैयारी जबरदस्त है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।